दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग ये सीखेंगे कि किस प्रकार से Punjab National Bank में आप अपना एक zero balance saving account open कर सकते हैं, वो भी आप अपने मोबाइल फ़ोन से, जो कि अकाउंट ओपन करने का प्रोसेस जो कि पहले से काफ़ी चेंज हो गया है। अब यहाँ पर जो कि इजीली आप अपने मोबाइल फ़ोन से Punjab National Bank में आप अपना एक zero balance saving account open कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पर आपको अकाउंट ओपन करने के बाद आपको केवाईसी कंप्लीट करने के लिए भी आपको ब्रांच नहीं जाना पड़ेगा। इजीली आप वीडियो कॉल केवाईसी से आप अपने अकाउंट का फुल केवाईसी कंप्लीट कर लेंगे। साथ ही यहाँ पर आपका केवाईसी कंप्लीट हो जाने के बाद आपका एटीएम कार्ड और चेकबुक भी आपके एड्रेस पर सेंड कर देता है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग डिटेल्स में देखेंगे कि किस प्रकार से Punjab National Bank में आप अपना एक zero balance saving account open करेंगे। लेकिन इससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करूँगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक करिएगा। आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं। Punjab National Bank में ज़ीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट को ओपन करने के लिए सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में आ जाना है और यहाँ पर आने के बाद Punjab National Bank का ऑफिशियल एप्लीकेशन है pnb वन, जो कि इसे इंस्टॉल कर लेना है। और इंस्टॉल करने के बाद इजीली जो कि इसे ओपन करना है। तो यहाँ पर फर्स्ट लुक जैसा कि आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर जो कि सबसे पहले तो कैमरा का परमिशन अलाउ करने का ऑप्शन आ रहा है। तो यहाँ पर आपको सभी परमिशन को अलाउ करना है, जो भी परमिशन दे रहा है परमिशन को यहाँ पर अलाउ करना है, तभी इजीली यहाँ पर आप अकाउंट को ओपन कर पाएंगे। तो इसके लिए अगर आपका पहले से अकाउंट खुला हुआ है तो यहाँ पर आप प्रोसेस टू लॉगिन पर क्लिक करके pnb मोबाइल बैंकिंग में आप लॉगिन हो जाएंगे, जिससे कि आप इजीली आप अपने बैंक को मोबाइल फ़ोन से कंट्रोल कर पाएंगे। और नया अकाउंट को ओपन करने के लिए ओपन अकाउंट का ऑप्शन है, सिंपली गाइज ओपन अकाउंट पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ अकाउंट को ओपन करने के लिए यहाँ पर जो कि देख पा रहे हैं कुछ यहाँ पर आपको परमिशन अलाउ करने का ऑप्शन दे रहा है। जैसा कि यहाँ पर देख पा रहे हैं क्या क्या परमिशन आपको यहाँ पर सेटिंग में देखना पड़ेगा, जिसके लिए यहाँ पर जो कि नीचे में देख पा रहे हैं सभी परमिशन को अलाउ करना है। इसके लिए यहाँ पर आप लोकेशन माइक का परमिशन अलाउ करना है, इसके लिए ओके पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर जो कि अकाउंट किस प्रकार से आपका ओपन होगा यहाँ पर इजीली दिखाया जाएगा। अकाउंट को ओपन करने के लिए फर्स्ट आपके पास इंटरनेट अच्छा होना चाहिए, मोबाइल नंबर आपके पास अवेलेबल होना चाहिए, उसी मोबाइल नंबर का वेरिफिकेशन करके यहाँ पर अकाउंट को ओपन किया जाएगा। ईमेल आईडी होना चाहिए, साथ ही आपका आधार कार्ड आपके मोबाइल नंबर में रजिस्टर होना चाहिए, पैन कार्ड आपका ओरिजिनल जो कि अवेलेबल होना चाहिए वीडियो कॉल केवाईसी कंप्लीट करने के लिए। इसी प्रकार से यहाँ पर इजीली आप वीडियो कॉल केवाईसी भी कंप्लीट कर पाएंगे। तो इजीली यहाँ पर अकाउंट को ओपन करने से पहले यहाँ पर आपको इसको रीड कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर जो कि इसे कट पर आपको क्लिक करना है। अकाउंट को ओपन करने के लिए यहाँ पर जो कि देख पा रहे welcome to PNB customer onboarding platform, नीचे यहाँ पर जो कि अप्लाई फॉर सेविंग अकाउंट और नीचे में यहाँ पर रिज्यूम और ट्रैक का। तो इजीली यहाँ पर अगर आप अकाउंट को ओपन करते समय बीच में आप फंस जाते हैं तो यहाँ पर रिज्यूम पर क्लिक करके इजीली यहाँ पर आगे का प्रोसेस कंप्लीट कर पाएंगे। अगर आपका यहाँ पर जो कि नया अकाउंट को ओपन करना चाहते हैं तो यहाँ पर अप्लाई फॉर सेविंग अकाउंट का ऑप्शन है, तो इस पर आपको इजीली क्लिक करना है। तो यहाँ पर क्लिक करते ही देख पा रहे हैं सबसे पहले तो लोकेशन का परमिशन अलाउ करने का ऑप्शन दे रहा है, तो यहाँ पर आपको परमिशन को अलाउ करना है। उसके बाद यहाँ पर अप्लाई फॉर सेविंग अकाउंट का ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके आगे यहाँ पर जो कि देख पा रहे हैं आपको अकाउंट टाइप सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ रहा है। इसमें यहाँ पर जो कि देख पा रहे हैं यहाँ पर सेलेक्ट कीजिएगा तो आपको काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाया जाए, जैसा कि फर्स्ट यहाँ पर उन्नति सेविंग अकाउंट, नीचे यहाँ पर जो कि देख पा रहे pnb basic saving deposit account, जिस पर क्लिक करके इजीली यहाँ से आप देख पा रहे हैं कि इसमें कोई भी बैलेंस मेंटेन करके नहीं रखना पड़ेगा। इसके लिए यहाँ पर जो कि देख पा रहे हैं आपको एसएमएस का चार्ज भी जीरो जो कि दिखाया जा रहा है। साथ ही यहाँ पर जो कि ये बेसिक सेविंग डिपॉजिट अकाउंट है। साथ ही यहाँ पर जो कि चेंज प्रोडक्ट पर क्लिक करके इजीली यहाँ पर जो कि देख पा रहे फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है pnb उनतीस सेविंग अकाउंट, जो कि ये जनरल सेविंग अकाउंट है, जिसमें कि आपको अनलिमिटेड ट्रांजैक्शन कर सकते हैं और अनलिमिटेड आपको यहाँ पर कैश विड्रॉल और डिपॉजिट कर सकते हैं। इसके लिए यहाँ पर आपको उनतीस सेविंग अकाउंट सेलेक्ट करना है, जिसमें कि यहाँ पर आपको मिनिमम बैलेंस रिक्वायरमेंट यहाँ पर आपको मेंटेन करना पड़ेगा। जिससे कि यहाँ पर रूरल एरिया में रहते हैं तो आपको 500 का यहाँ पर पेमेंट मेंटेन करके रखना पड़ेगा। तो इसके लिए यहाँ पर जो कि ये जनरल सेविंग अकाउंट है, इसमें आपको ऑनलाइन ट्रांजेक्शन आप इजीली अनलिमिटेड कर सकते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर आप यही जो कि सेलेक्ट करिएगा, जिसमें कि आपको फ्री डेबिट कार्ड भी दिया जाएगा, साथ ही आपको 25 फ्री पेज का यहाँ पर चेकबुक भी आपको दिया जाएगा। तो इसके लिए यहाँ पर जो कि देख पर आपको सेलेक्ट प्रोडक्ट का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर जो कि नीचे में प्रोसेस का ऑप्शन है, सिंपली गाइस प्रोसेस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर जो आपको देख पर एक कॉन्सेंट फॉर्म दिखाया गया है, किस प्रकार से यहाँ पर आपका अकाउंट ओपन होगा, जिसमें कि यहाँ पर आपका ये जो कि 18 प्लस होना चाहिए अकाउंट को ओपन करने के लिए। इसके लिए यहाँ पर आपको सभी डिटेल्स को रीड करना है और उसके बाद यहाँ पर आपका केवाईसी भी कंप्लीट किया जाएगा। नीचे में यहाँ पर I agree का ऑप्शन है, सिंपली गाइस I agree पर क्लिक करना है और उसके बाद प्रोसेस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर जो कि देख पा रहे हैं अकाउंट को ओपन करने के लिए यहाँ पर आपसे वेरिफिकेशन के लिए सबसे पहले तो यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है, तो इन केस यहाँ पर देख पा रहे आपका मोबाइल नंबर पूछा जा रहा है जो आपके आधार कार्ड में अवेलेबल है, तो वही मोबाइल नंबर आपको फिलअप करना है जो आपके आधार कार्ड में अवेलेबल है। और नीचे में आपको एक ईमेल आईडी फिलअप करने का ऑप्शन है, तो आपको यहाँ पर जो कि ईमेल आईडी भी फिलअप कर देना है। तो चलिए हम इन सभी डिटेल्स को सबसे पहले तो मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी फिलअप कर देते हैं। मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी फिलअप करने के बाद इजीली जो कि यहाँ पर जो कि इसे एक्सेप्ट करना है और उसके बाद फाइनली प्रोसेस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर पर वन टाइम पासवर्ड ओटीपी सेंड किया गया, ओटीपी को यहाँ पर आपको फिलअप कर देना है।
और ओटीपी फिलअप करने के बाद वेरीफाई एंड प्रोसेस पर आपको क्लिक करना है। तो फर्स्ट केस आपका बेसिक डिटेल्स आपके आधार कार्ड के बेस पर यहाँ पर दिखाया जा रहा है। इनमें से सबसे पहले तो यहाँ पर आपको टाइटल जो कि सेलेक्ट कर लेना है। इसके नीचे आपको अपना name, date of birth, gender यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर जो कि देख पा रहे परमानेंट एड्रेस फिलअप करने का ऑप्शन आ रहा है, जो कि हमारा पहले से फिलअप कर लिए हैं। तो यहाँ पर आप अपने परमानेंट एड्रेस फिलअप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो कि आपका कम्युनिकेशन एड्रेस और परमानेंट एड्रेस इन केस दोनों सेम है, तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, अन्यथा नो पर क्लिक करके यहाँ से आप कम्युनिकेशन एड्रेस ऐड कर सकते हैं। हमारा इन केस परमानेंट एड्रेस और कम्युनिकेशन एड्रेस दोनों सेम है, तो येस पर क्लिक करेंगे तो आपका भी दोनों सेम हो जाएगा। उसके बाद सारा डिटेल्स फिलअप करने के बाद फाइनली प्रोसेस पर आपको क्लिक करना है। सेकेंड स्टेप, इसके आगे आपको अदर पर्सनल डिटेल्स फिलअप करने का ऑप्शन आ रहा है। इनके सबसे पहले तो आपको मैरिटल स्टेटस पूछा जा रहा है, तो यहाँ से अगर आप मैरिड होइएगा तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ से आपको अपना मैडम नेम फिलअप कर सकते हैं। अगर आप मैरिड नहीं होइएगा तो यहाँ पर आपको टिक नहीं करना है, नीचे आपको इंस्टॉल करके आना है। फर्स्ट केस यहाँ से आपको अपना मदर्स नेम यहाँ पर फिलअप करना है। उसके बाद यहाँ से आपको अपना फादर्स का नेम यहाँ पर फिलअप करना है। नीचे यहाँ पर रिलीजन पूछा जाए तो इन केस यहाँ से आपको अपने हिसाब से सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर जो कैटेगरी आपसे पूछा जा रहा है तो इन केस यहाँ से आपको अपने हिसाब से कैटेगरी भी सेलेक्ट करना है। इसके नीचे यहाँ पर आप सिटी ऑफ बर्थ पूछा जा रहा है तो यहाँ से आप जो भी सिटी से आप बिलोंग करते होंगे आपको अपना नियरेस्ट सिटी का नेम यहाँ पर फिलअप कर देना है। इसके आगे एजुकेशन पूछा जा रहा है तो इन केस यहाँ से आपको अपना एजुकेशन सेलेक्ट करना है, जितने तक पढ़े लिखे होंगे यहाँ से आप अपने हिसाब से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको कस्टमर स्टेटस पूछा जा रहा है तो इन केस यहाँ से अगर आप हैंडीकैप होंगे यानी कि आपको शरीर में किसी प्रकार का प्रॉब्लम होगा तो यहाँ पर आपको हैंडीकैप्ड आपको सेलेक्ट करना है। अदरवाइज यहाँ पर आपको अदर ऑप्शन चूज करना है। सेकंड ऑप्शन जो कि कस्टमर टाइप आपसे पूछा जा रहा है तो इन केस यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको देख पा रहे हैं आपको काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाया जा रहा है। इनमें से अगर आप किसी भी ऑप्शन में अगर आप अवेलेबल होंगे, जैसे कि आप भी गवर्नमेंट जॉब में आप यहाँ पर अवेलेबल होंगे तो यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, अन्यथा इसे आपको यहाँ पर जो कि इसमें भी आपको अदर इंडिविजुअल का ऑप्शन है सेलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ पर जो कि देख पा रहे कुछ और यहाँ पर ऑक्यूपेशन डिटेल्स सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ रहा है। इनकेस ऑक्यूपेशन टाइप में आपको भी यहाँ से आप अपने हिसाब से सेलेक्ट करेंगे। अगर आप स्टूडेंट होइएगा तो यहाँ से आप स्टूडेंट भी अपने हिसाब से सेलेक्ट करेंगे। इसके आगे यहाँ पर जो कि देख पा रहे हैं यहाँ पर स्टूडेंट सेलेक्ट किए हैं तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन जो कि ऑक्यूपेशन कैटेगरी, ऑक्यूपेशन सब कैटेगरी यहाँ पर फिलअप नहीं करना है। नीचे में यहाँ पर ऑर्गेनाइजेशन नेम आपसे पूछा जा रहा है तो यहाँ पर अगर आप बिजनेस करते होंगे तो उस बिजनेस का नेम यहाँ पर आपको फिलअप करना है। अन्यथा इसे अगर अगर आप स्टूडेंट है तो यहाँ पर आपको ये ऑप्शन चूज नहीं करना है, नीचे इंस्टॉल करके आना है। और यहाँ पर जो कि देख पा रहे एनुअल इनकम पूछा जा रहा है, तो इन केस यहाँ से आप सबसे पहले तो आपको अपने एनुअल इनकम आपको अपने हिसाब से सेलेक्ट करना है। इसके नीचे यहाँ पर नेटवर्थ पूछा जा रहा है तो यहाँ पर नेटवर्थ भी आपको अपने हिसाब से सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एनुअल टर्नओवर यहाँ पर इनकम पूछा जा रहा है तो यहाँ से आपको अपने हिसाब से जो कि इसमें फिलअप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो कि देख पा रहे हैं आपको यहाँ पर एनुअल क्रेडिट इन अकाउंट का ऑप्शन आ रहा है, जिस यानी कि आप अपने अकाउंट में कितना अकाउंट क्रेडिट कर सकते हैं तो यहाँ से आप अपने हिसाब से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो कि देख पा रहे हैं document supported annual income turnover का यहाँ पर जो कि ऑप्शन आ रहा है, तो इन केस यहाँ से आप सैलरी स्लिप, रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट यहाँ पर जो कि जीएसटी सर्टिफिकेट या फिर लाइसेंस या अदर कोई भी यहाँ से आप इनकम प्रूफ भी आप दे सकते हैं। इनमें आपको यहाँ पर अदर सेलेक्ट करना है। अदर में यहाँ पर आप कोई भी डॉक्यूमेंट यहाँ पर आप नेम फिलअप कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर आप पैन कार्ड भी डॉक्यूमेंट में आप अपलोड कर सकते हैं या फिर यहाँ पर आधार कार्ड भी दे सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर जो कि आधार कार्ड को ही अपलोड कर दे रहे हैं तो यहाँ पर आपको आधार कार्ड लिख देना है। तो जो भी डॉक्यूमेंट का नेम यहाँ पर आप फिलअप करिएगा, जैसे कि हम यहाँ पर आधार कार्ड लिखें तो यहाँ पर आपको अभी आधार कार्ड अपलोड करना पड़ेगा। यहाँ जो भी डॉक्यूमेंट यहाँ पर आपको लिखना है वही डॉक्यूमेंट को आपको अपलोड करना है। इसके नीचे यहाँ पर जो कि देख पा रहे नॉमिनी डिटेल्स ऐड करने का ऑप्शन आ रहा है, तो अगर आप नॉमिनी डिटेल्स ऐड करना चाहेंगे तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर नॉमिनी का डिटेल्स ऐड कर सकते हैं। अगर आप नॉमिनी डिटेल्स ऐड नहीं करना चाहते हैं, बाद में ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको टिक नहीं करना है। सारा डिटेल्स फिलअप करने के बाद फाइनली प्रोसेस पर आपको क्लिक कर देना है। और थर्ड ऑप्शन जो कि यहाँ पर देख पा रहे हैं ब्रांच सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ रहा है। तीन केस यहाँ से सबसे पहले तो आपको स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ रहा है। तीन केस यहाँ से आपको अपना डिस्ट्रिक्ट भी सेलेक्ट कर लेना है। और उसके नीचे ब्रांच सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ रहा है। तो आपके डिस्ट्रिक्ट में जितने भी ब्रांच होगा यहाँ पर आपको ब्रांच दिखाया जाएगा। इनमें से आपको अपने नियरेस्ट ब्रांच को सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर जो कि देख पा रहे सर्विस सिलेक्शन का ऑप्शन आ रहा है, यानी कि आप अपने अकाउंट के बारे में कौन-कौन से इंफॉर्मेशन यूज करना चाहेंगे डिजिटली सर्विस के रूप में। यहाँ पर जो कि देख पा रहे अगर आपको एटीएम कार्ड की जरूरत है तो यहाँ पर आपको टिक करना है। इंटरनेट बैंकिंग की जरूरत है तो इसको भी आपको टिक करना है, यानी कि आप अपने हिसाब से जो भी बैंक की तरफ से प्राप्त करना चाहते हैं तो यहाँ से आपको अपने हिसाब से टिक कर देना है। जैसे कि अगर आपको चेकबुक की रिक्वायरमेंट है तो चेकबुक भी यहाँ पर आप टिक कर सकते हैं। हमारा इन केस जो कि चेकबुक नहीं टिक करेंगे, पासबुक की रिक्वायरमेंट है तो यहाँ पर आपको पासबुक को भी टिक कर देंगे। इन केस यहाँ पर आपको सभी ऑप्शन जो कि देखकर आपको अपने हिसाब से टिक कर लेना है। सारा डिटेल्स फिलअप करने के बाद फाइनली प्रोसेस पर आपको क्लिक करना है। सो फाइनली यहाँ पर जो कि देख पा रहे हैं सेविंग अकाउंट के बारे में फोर्थ स्टेप यहाँ पर कुछ बेसिक डिटेल्स दिखाया जा रहा है। इन केस नीचे इंस्टॉल करके आना है और यहाँ पर जो कि टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है। तो यहाँ पर नीचे में आपको दो ऑप्शन आ रहा है। फर्स्ट केस जो कि देख पा रहे हैं ओटीपी बेस पर यहाँ पर आपको ब्रांच विजिट करना पड़ेगा अकाउंट को कंप्लीट करने के लिए। सेकेंड ऑप्शन है यहाँ पर जो कि देख पा रहे हैं आपको वीडियो कॉल केवाईसी से आप अपने अकाउंट का फुल केवाईसी कंप्लीट कर पाएंगे, जिसमें आपको यहाँ पर इंस्टेंटली आपका अकाउंट नंबर, कस्टमर आईडी, सारा डिटेल्स आपको मिल जाएगा। और बाई पोस्ट आपके एड्रेस पर वीडियो कॉल केवाईसी कंप्लीट होने के बाद आपका पासबुक और एटीएम कार्ड सेंड कर दिया जाएगा। तो हम यहाँ पर जो कि second option video call KYC process choose करेंगे। तो आपको भी यहाँ पर second option video call KYC option choose करना है। उसके बाद फाइनली सबमिट पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको प्रीव्यू एप्लीकेशन में सारा डिटेल्स दिखाया जा रहा है। अगर किसी प्रकार का फॉर्म फिलअप करने में गलत इंफॉर्मेशन लगता है तो यहाँ पर आपको पेन, पेंसिल का यहाँ पर येलो कलर का ऑप्शन देखा जा रहा है, इस पर क्लिक करके यहाँ से आप एडिट भी कर सकते हैं। एक बार आपको सारा डिटेल्स चेक कर लेना है। सारा डिटेल्स अगर सही लगता है तो यहाँ पर जो कि नीचे में देख पा रहे सबमिट का ऑप्शन है, सिंपली गाइस सबमिट पर आपको क्लिक कर देना है। वेलकम टू pnb परिवार। यहाँ पर जो कि आप देख पा रहे हैं आपका यहाँ पर जो कि reference number, customer ID, account number, branch और यहाँ पर आईएफएससी कोड भी मिल गया है। नीचे में यहाँ पर जो कि देख पा रहे हैं वीडियो कॉल केवाईसी कंप्लीट करने का प्रोसेस आ रहा है और यहाँ पर जो कि देख पा रहे हैं डाउनलोड पीडीएफ का भी ऑप्शन है, जिस पर क्लिक करके यहाँ से आप अपने अकाउंट के स्टेटमेंट का पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। और इसके आगे आपको वीडियो कॉल केवाईसी कंप्लीट करना है, इसलिए आपको प्रोसेड फॉर वीडियो केवाईसी का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर जो कि वीडियो कॉल केवाईसी कंप्लीट करने के लिए टाइमिंग जो कि सुबह में 10 बजे से लेकर शाम को 5 बजे के बीच वीडियो कॉल केवाईसी कंप्लीट कर पाएंगे। क्योंकि हमारा ये वीडियो अभी रात में शूट हो रहा है तो अभी अभी तो ये वीडियो कॉल केवाईसी कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। नेक्स्ट वीडियो में वीडियो कॉल केवाईसी कैसे कंप्लीट किया जाता है फुल वीडियो आपको बता दूंगा।